नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और आपके साथ मैं हूं क्रांति सिंह। एक बार फिर हमारे आज के इस खास प्रोग्राम में आप सभी का स्वागत है। दिल्ली में चुनावी माहौल तेज हो चुका है। दिल्ली में mcd election को लेकर के जहां बीजेपी वर्सेस आम आदमी पार्टी की लड़ाई जोरों पर देखने को मिल रही है, वहीं पर भाजपा ने इस बार कोई कोर कसर नहीं छोड़ा है आम आदमी पार्टी के गढ़ में घुस करके एक बार फिर से जीत दर्ज करने का। आपको बता दें कि mcd election से पहले हमने आपको कई सारे रिपोर्ट्स दिखाए हैं जिसमें हमने तमाम लोगों से बात करके आपको बताया है कि आखिरकार जनता जो है वो क्या कुछ सोच रही है इस बार के mcd election को लेकर के। और आज हमारे साथ हमारे सहयोगी मौजूद है, हम उनकी प्रतिक्रिया भी आपको बताएंगे कि आखिरकार जो है कैसे mcd election को लेकर के जनता जो बोल रही है, जनता जो सोच रही है, आखिरकार उनकी सोच सही है या फिर आम आदमी पार्टी वर्सेस बीजेपी की लड़ाई में कोई और राह पर ले जाने की पार्टियों की अपनी एक तैयारी जारी है। तो सबसे पहले हम स्वागत कर लेते हैं अबरार, आपका बहुत बहुत स्वागत है। जहां चुनावी माहौल हम देख रहे हैं, गुजरात हो, हिमाचल प्रदेश हो और दिल्ली, इस साल के ये तीनों इलेक्शन बेहद अहम है। तीनों जगह पर भाजपा ही भाजपा छाई हुई है, लेकिन दिल्ली का इलेक्शन जो है वो कई मायनों में अलग है, क्योंकि देखिए दिल्ली में भाजपा का गढ़ नहीं है, जैसे हिमाचल में भी है, गुजरात में भी है, लेकिन दिल्ली में नहीं है। तो दिल्ली के चुनाव को आप किस तरह से देख रहे हैं, किस नज़रिए से देख रहे हैं कि क्या भाजपा का गढ़ ना होने की वजह से भाजपा को यहाँ सबसे बड़ी पटखनी मिलेगी या फिर आम आदमी पार्टी उस mcd election को दोबारा से हार जाएगी जो पिछली बार वो भाजपा के सामने हार चुकी थी?
देखिए, mcd चुनाव में कहीं ना कहीं भाजपा की स्थिति मजबूत है, क्योंकि जिस तरीके से 2015 में चुनाव हुए थे उस समय में दिल्ली की जनता ने भर भर के arvindkejriwal को वोट तो दिया था विधानसभा चुनाव में, लेकिन जब mcd के चुनाव हुए थे तो उनको उस तरीके से जीत देखने को नहीं मिली थी। तो कहीं ना कहीं जनता का एक माइंडसेट बना हुआ है कि mcd में बीजेपी को रखना है और विधानसभा में जो है आम आदमी पार्टी को रखना है, फिर से लोकसभा में बीजेपी को रखना है। अब देखिए कि बीजेपी को जो है लोकसभा चुनाव में दिल्ली में तमाम सीटें जो है मिलती हुई नजर आई है। तो ऐसे में mcd चुनाव में इस बार arvindkejriwal कितना खेल कर पाएंगे तो चुनाव के नतीजे ही बता पाएंगे। लेकिन फिलहाल जो स्थिति बनती नजर आ रही है उससे तो ये बात स्पष्ट लग रही है कि अभी 50-50 का मामला चल रहा है। दरअसल arvindkejriwal लगातार जिन मुद्दों को लेकर के और जिस तरीके की योजनाओं को वो इस वक्त दिल्ली की जनताओं के बीच रख रहे हैं और लगातार जो है फ्री जो एक तरीके से योजनाएं लाई गई उनके द्वारा, तो उसका कहीं ना कहीं फ़ायदा उनको ज़रूर मिलेगा, क्योंकि mcd में हर उस क्षेत्र का जो है एक तरीके से युवा और साथ ही कहें कि महिला जो है अपने मतों का इस्तेमाल करती है, जो कहीं ना कहीं मध्यम वर्गीय होते हैं। तो मध्यम वर्गीयों को ये फ़ायदा ज़रूर मिला है इन योजनाओं से, जो चाहे बस में महिलाओं के लिए फ्री बस सेवा हो, चाहे वो तीन सौ यूनिट बिजली फ्री हो या पानी का बिल माफ़ हो, ये तो तमाम चीज़ें जो है कहीं ना कहीं मध्यम वर्गीय लोगों को काफ़ी ज़्यादा जो है प्रभावित ज़रूर करेगा और इसका लाभ जो है अरविंद केजरीवाल को mcd चुनाव में मिल भी सकता है। लेकिन बीजेपी को जिस तरीके से जनता ने हर बार जिताया है, उससे अरविंद केजरीवाल की चुनौती तो ज़रूर बनी हुई है, क्योंकि विधानसभा चुनाव में भी जो है जनता अरविंद केजरीवाल को जिताती है, लेकिन mcd में नहीं जिताती है और उसी तरीके से लोकसभा चुनाव की स्थिति भी वैसी है। तो अरविंद केजरीवाल के लिए रास्ता उतना ज़्यादा साफ नज़र नहीं आ रहा है।
देखिए अबरार, अगर हम बात करें तो दिल्ली के जो विधानसभा चुनाव हुए थे उसमें एकाएक जनता ने उन्हें पसंद कर लिया था, लेकिन अगर हम उनकी छवि को अगर देखें तो इस बात को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता है कि हर बार जो है अरविंद केजरीवाल अपनी पहली बाजी हारते हैं, लेकिन दूसरी बाजी बड़े ज़ोरों शोरों के साथ जीतते हैं। चाहे आप पंजाब का इलेक्शन ले लीजिए, चाहे गुजरात के इलेक्शन में देख लीजिए, इस बार बढ़िया समीकरण बन रहा है, लेकिन पता है कि जीत नहीं हो पाएगी। इसी तरह से अगर हम देखें तो mcd का इलेक्शन पिछला तो हार चुकी है, लेकिन क्या इस बार जीत जाएगी?
फिलहाल इस बार की जो अभी स्थिति है, ख़ास तौर से अगर बात की जाए जिस तरीके से फ्री वाली योजना को लेकर के अश्विनी उपाध्याय के द्वारा सुप्रीम कोर्ट में जो है याचिका दायर की गई थी और कहीं ना कहीं जो बीजेपी का शीर्ष नेतृत्व है उन्होंने भी जिस तरीके से धावा बोला है, हमला बोला है अरविंद केजरीवाल पर, उनकी छवि को बदनाम करने का, और साथ ही मनीष सिसोदिया से लेकर के अमानतुल्लाह खान जैसे नेताओं को जिस तरीके से घेरा जा रहा है, उससे तो यही लगता है कि बीजेपी इस वक्त पूरे मूड में है कि अरविंद केजरीवाल को इस बार mcd में नहीं आने देना है, क्योंकि फ्री वाली योजनाओं पर लगातार जो है आरोप लगाए जा रहे हैं और ये बात कही जा रही है कि दरअसल इस फ्री वाली योजनाओं को लेकर के कहीं ना कहीं अरविंद केजरीवाल जनता को जो है एक तरीके से जो है जो, जो है लेजी फील करवा रहे हैं, उनको काम करने से रोक रहे हैं। हालांकि ये भी कहा जा रहा है कि दरअसल जनता को इन तमाम फ्री योजनाओं से अलग जो है रोजगार देना चाहिए, लेकिन कहीं ना कहीं
तो फिर वही फ्री का टोकरा लेकर के क्यों पहुंच जाते हैं बीजेपी?
देखिए ये तो एक तरीके से राजनीतिक आरोप भर है, क्योंकि ये तमाम योजनाएं तो हर सरकार की तरफ से आती है। तो फ्री वाली योजनाओं की जहां तक बात है तो अरविंद केजरीवाल लगातार जिस तरीके से उनका बजट पेश किया जा रहा है, हर साल उनका बजट मुनाफे में जा रहा है, तो फिर ये जो आरोप लगाया जाता है बीजेपी के द्वारा कि दरअसल इससे जो है सरकार को जो है नुकसान होगा, जो है सरकार के ख़जाने में कमी देखने को मिलेगी, तो ये कहीं ना कहीं राजनीतिक आरोप भर ही आप इसको देख सकते हैं। लेकिन इन सब आरोपों
तो बीजेपी सही भी बीजेपी सही भी तो बोल सकती है ना।
बिल्कुल
देखिए यहाँ पर वो भी तो ये भी तो साफ रख रही है ना सामने कि काला धन का इस्तेमाल कर रहे हैं केजरीवाल, जब भी तो यहाँ पर ना बजट उनका बिगड़ रहा है, लेकिन फिर भी तमाम रेवड़ी दे रहे जा रहे हैं वो।
देखिए काला धन के आरोपों की जहाँ तक आप बात कर रहे हैं तो सबसे बड़े अगर आप बात करें यहाँ पर तो सारे रिसोर्स तो केंद्र की सरकार के पास है, प्रधानमंत्री के पास है, तो वो, वो काले धन की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, जो तमाम रिसोर्स, चाहे आप बात करें यहाँ पर सीबीआई, ईडी, इन तमाम चीज़ों का तो इस्तेमाल तो हो ही रहा है, विपक्ष के तमाम नेताओं पर हो रहा है।
काला धन का
मनीष सिसोदिया के घर पर लगातार छापेमारी की जा रही है, उनके कबाड़ तक को खंगाला जा रहा है, उनके बिस्तर तक को जो है उठा उठा करके देखा जा रहा है, लेकिन उसके बावजूद भी कोई सारी चीज़ें नहीं मिल रही है।
फिर भी कुछ नहीं मिल रहा।
तो एक तरीके से सिर्फ छवि को खराब करने की कोशिश की जा रही है। अगर उन केंद्रीय एजेंसियों के हाथ कुछ लगा है तो जनता के सामने रखा जाए, प्रेस कॉन्फ्रेंस में वो सारी चीज़ें साझा करनी चाहिए।
एक बात बताइए जी जी अबरार अबरार एक बात बताइए, जब स्मृति ईरानी पर आरोप लगता है, उनकी बेटी पर आरोप लगता है, उस समय जब सबूतों को खंगाला जाता है तो सबूत नहीं मिलते हैं। वो सबूत जो कि कोर्ट में पेश होने लायक हो, वो सबूत जिसके ऊपर कोर्ट जो है वो एक्शन ले। जब बीजेपी इस बात को लेकर के सामने खड़ी होती है कि हमारी बेटी तो बिल्कुल सुरक्षित थी, साफ थी, उनके ऊपर दाग लगाने की कोशिश जो है वो कांग्रेस कर रही थी, तो क्या वही सेम चीज यहाँ पर केजरीवाल नहीं कर रहे हैं कि उनकी छवि भी बिल्कुल साफ नजर आ रही है, मनीष सिसोदिया की छवि भी बिल्कुल साफ नजर आ रही है, जब वो इस बात को बोल रहे हैं तो फिर वो इस बात को धूमिल कैसे कर सकते?
बिल्कुल ये सही बात है कि कांग्रेस ने उस समय में राजनीति की थी और उस राजनीति का उनको नुकसान ये हुआ था कि हाई कोर्ट की तरफ से ज़बरदस्त फटकार लगी थी और उन तमाम कांग्रेसी नेताओं को इस बात का भी निर्देश दिया गया था कि दरअसल उन्होंने जो भी अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे जो है जो जोइश ईरानी से लेकर के जो ट्वीट किए, जो स्मृति ईरानी की बेटी है, वो तमाम जो चीज़ें वो हटानी पड़ेगी उनको, और अगर नहीं हटाया जाएगा तो उन सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी कार्रवाई की जाएगी। तो उस समय कांग्रेस ने राजनीति की थी, बिल्कुल सही बात है, लेकिन इस समय बीजेपी कहीं ना कहीं arvindkejriwal की छवि को बिगाड़ने के लिए राजनीति कर रही है।
ठीक है अबरार, आखिरी सवाल, इस बार भाजपा वर्सेस आम आदमी पार्टी की लड़ाई में दिल्ली का mcd election जीतता हुआ कौन सबसे ज्यादा नजर आ रहा है? छोटा सा आंसर दीजिएगा।
देखिए, इस बार भी बीजेपी की जो दावेदारी है ज़्यादा मजबूती के साथ देखने को मिल रही है, लेकिन चुनाव जैसे जैसे नज़दीक आएंगे वैसे वैसे समीकरण बदलता हुआ भी नज़र आ सकता है और उस समय मुद्दे क्या हावी होंगे ये भी बहुत बड़ा जो है एक तरीके से जो है निर्णायक साबित हो सकता है कि जनता किसकी तरफ जाएगी।
ठीक है, धन्यवाद अबरार। देखिए, यहाँ पर चुनावी समीकरण जैसे जैसे सामने आएंगे वो बदलता हुआ जरूर नजर आएगा, तस्वीर बदलती हुई नजर आएगी, लेकिन इन तस्वीरों में आखिरकार कौन माला पहनता हुआ नजर आएगा और किसके हाथ में कटोरा दिखेगा वो साफ तौर पर हम देखेंगे। बहरहाल जनता के सामने सब कोई पहुंच चुके हैं, तमाम नेता जो है वो दर दर के ठोकरे खाते हुए इस वक्त नजर आ रहे हैं, जैसे कभी जनता भी खाती हुई नजर आ रही है। देखना यही होगा इस बार जनता जो है असली पहचान करके असली चुनाव का असली समीकरण बदल देगी या नहीं। बहरहाल आज के हमारे इस खास रिपोर्ट में बस इतना ही। आप अपना तर्क हमें कमेंट में जरूर बताइएगा और तमाम ऐसे अपडेट्स के लिए देखते रहिए SPN9news।